हाई अब्रोवान मैं आपका दोस्ता है स्वागत करता हूँ अपने चनल पे आज आ रहे है टेक न्यूस नूबर 86 तो शुरू करते हैं बड़या बड़या देश और दुनिया की टेक न्यूस तो पहले न्यूस की बात की जातो एपल जी हाँ एपल का एक लीक सामने आया है कह तो देखते हैं कामिंग मैक्बूक में क्या होता है निख्स निउस की बात की जो रियल्मी X50 Pro, जी हाँ, रियल्मी X50 Pro का जो स्कोर आ है, N22 का वो है नहीं, बूट 5,75,000, मगर जब यह लाँच होगा तो स्कोर 6 लाग से भी उपर हो सकता है, तो देखते हैं भई, फोन बहुत बढ़िया लग रहा है, बार सलोना में लाँच साथ यह फोन आएगा, और देखने में, होफुली, रियल्मी X2 की तरह ना हो, नेक्स्ट निउस की बात की जदो, वीवो, वीवो ने भी ट्रॉक कर लिया है, MWC से, तो हम बात कर रहे थी, वीवो ने लाँच करना था अपना वीवो Apex 2020, कल मैंने उसकी पिचर भी सामने ल हम रिवी ट्रॉक कर रहे हैं, और अपकमिंग इवेंट हम करेंगे एक जल्दी ही, जिसमें आएगा, वीवो Apex 2020, तो देखते हैं, कब तक आता है फोन, लोग मुझे बहुत प्यारी लगी, नेक्स्ट निउस की बात की जदो, सामसन, सामसन ने लाँच किया है LPDDR5, जिसमे लाँच हो जाएगी, तो देखते हैं, किस प्राइस में लाँच करते हैं, और किस प्रोसेसर के साथ, कहां कहां पर ये जाता है, नेक्स्ट निउस की बात की जाए, तो भई, Microsoft, Microsoft ने लास्ट येर, अक्तूबर में 2019 में दिखाया था, कि एक डूवल स्क्रीन फोन लाँच कर हैं, तो 2020 में फोन आएगा, मेबी में के पास ये आजाए, तो देखते हैं, कैसा होगा, जो होगा, हम आपको पता देंगी, नेक्स्ट निउस की बात कीज़ए, तो मी टैन, जी हां मी टैन, फ्लीक्स बहुत जादा आ रहे हैं, कल ये लाँच होगा, 13 फरवरी को ये चाइन में लाँच हो जाएगा, और MWC में भी जा रहा है, उसके पात शाहदे इंडिया में भी आए, तो फोन में कहरे हैं, OIS and EIS सपोर्ट हुआ, कैमरे के हिसाब से बहुत बढ़िया फोन होगा, 108 मेगा पिक्सल का कैमरा लगा है इसमें, और सोच रहों में इसकी वीडियो बना तो Xiaomi ने अपना Crown Funding Product launch किया है, Girls के लिए Mejia Sonic Cleansing Device यहाँ, जो Girls अपनी क्लिजनिंग करती है, Face पे वो डिवाइस लाँच किया है, आज कल से इसकी सेल है, पहली सेल में इसका कॉस्ट होगी 1000 रपे, उसके बाद होगी 1300 रपे, और मेरे मतलब पर कोई प्रोडक्ट नहीं है, ज और Redmi का President है, उन्होंने कहा है कि हम कोशिश करेंगे कि मार्च के end तक Redmi K30 Pro आ जाएगा, साथ में इसमें मिलेगा आपको wireless charging, जी हाँ, Redmi K20 में भी wireless charging नहीं था, तो K30 Pro में हो सकते है wireless charging, तो बढ़िया है अगर wireless charging में मिलेगी, और phone की price के 30,000 अंडर होगी, तो मैं बहुत एक्स अगर Snapdragon 865 अंडर 30 के आजाए, तो कमाल हो जाएगा, और इंडिया में देखते हैं, POCO F2 बनके आता है, या नहीं आता है, या Redmi K30 Pro बनके आता है, जो होगा हमारे चलनल में पता चल जाएगा, नेक्स्ट निउस की बात की जाए तो Android 11, जी हाँ, Android 11 ये कुछ और फीचर सामने मैं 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 ये लाउंच होगा, तो इसमें मिलेगा आपको कि ये रिमूफ कर रहे हैं कि लिमिट आफ मैक्सिकम 4GB वीडियो फाइल, साथ में आप थ्री पार्टी स्कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं, API के थूरू, डिजिटल आईडी, लोकल स्टोरेज भी अप कर सकते हैं, ज कस्टम डाक मोट आप अपने अरॉड फोन में इसली कर सकते हैं, साथ में इसमें उगो शेयर टू प्रिंट, जिहां अगर आप कुछ प्रिंट करना चाहते हैं, शेयर के आप से ये डिरेक्ली प्रिंट कर सकते हैं, तो ये फीचर में जो काफी बढ़िया लगा, शेयर टू और तोड़ा डिफरेंट है, इसका जो रेक्टेंगलोर कैमरा है, वो ही वीव एपेक्स में मुझे दिखा वैसा ही लग रहा है, और ये 22 फरवरी को लाँच होने वाला है, बाकि इसमें 120 हर्स का रिफ्रेश रेक्ट, डू के रिजूलूशन कैसा स्क्रीन में बलेगी, 240 हर् ये फोन देखते हैं, किस प्राइज में लाँच होगा, 50,000 एक्सपेक्टिट प्राइस कहा रहे है, बड़ी फोन हो सकता है, अगर प्राइज भी बड़ी नूच हो जाए, नेक्स्ट नूज और लास्ट नूज की बात की, और जो सबसे बड़ी नूज है, ड़ी मी, नोट 9 9 and 9 pro चीन आपके एक पिच्चर सामनी आई है चो कहारे है शाओमी ने पेटेंट फाइल किया था एक अपने अपने मिड रेंच फोन के लिए और यह हो सकता है रेड्मी नोट 9 हो काफी रेड्मी नोट 9 लग रहा है क्योंकि रेड्मी नोट 9 में उता है वाटर रॉप्लेट नॉच इसमें भी है जो इसका चीन है वो थोड़ा वाइडर है तो भी एक सस्ते फोन में आएगा तो मेरे कर्टियाना 800-1000L प्रोसेसर यूज़ किया जा सकता है मैंने थोड़े दिन पहले भी न्यूज़ में पताया था आपको की Redmi Note 9 सीरिस में MediaTek का प्रोसेसर यूज़ होगा और ये शायद Redmi Note 9 मोसली 10,000 के बीच में आदा तो 10-11,000 में होगा और जो Pro होगा वो होगा 14-15,000 तो देखते हैं कब तक आएगा March या April में इसके आने के बहुत चांसे है एक dedicated वीडियो जल्दी लाओंगा मैं आपको इस फोन के बारे में जो भी मुझे चाइना से लीक्स मिले हैं उस पे आएगी तो आज की टेक न्यूज में बस इतना है बड़या लागे तो एक लाइक जरूर कीजिए न्यू है चालन पर तो सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में जहन्त वंदे मातरम